Hello everyone friends, welcome back to top three world. Guys आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ओल्ड ब्लाउज़ के बहुत ही अच्छे से दो इस्तेमाल। अगर आपके पास भी है इस तरीके का ओल्ड फैशन वाला ब्लाउज़ जो कि बहुत ही अच्छी कढ़ाई किया हुआ है तो आप इसका अच्छे से अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए हम बैक साइड का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके स्लीव्स का इस्तेमाल क्या किया मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। तो इस तरीके से इसके जो टक्स थे उसे मैंने ओपन कर लिया और साइड से भी कट कर दिया है, एक्स्ट्रा फैब्रिक को इसे सीधा कर लिया है। उसके बाद हम इसे इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे और यहाँ ऊपर से भी जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करके इसे सीधा कर लेंगे। अब यहाँ बीच से कट करके इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना है और फिर एक हिस्से को इस तरीके से हम फोल्ड करके रखेंगे और फिर यहाँ पर देखिए जो सिलाई की हुई नई साइड है वहाँ पर हम इस तरीके से थोड़ा सा राउंड शेप देकर इसे कट कर लेंगे। तो इस तरीके का एक पीस हमें मिल गया जो नाइन बाय मेरा सेवन पॉइंट फाइव इंच का हो रहा है। इसका मेज़रमेंट मैंने आपको दिखा दिया। अब इसे हम इसी तरीके से दूसरे पीस पर भी कट कर लेंगे। अब इस तरीके से देखिए इसमें ऑलरेडी अस्तर तो लगा हुआ ही था, तो इस तरीके से हम अस्तर को उल्टी साइड पर टर्न करेंगे और फिर यहाँ पर हमें ऊपर से टू इंच पर मार्क करना है और सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। साइड से हमें हाफ इंच पर मार्क करना है, दोनों साइड इस तरीके से हम मार्किंग करेंगे। बीच वाली मार्किंग पर हमें सिलाई नहीं करनी है, साइड वाली मार्किंग पर इस तरीके से हम सिलाई कर लेंगे दोनों साइड पर। तो इस तरीके से हम दोनों साइड पर सिलाई कर लेंगे। उसके बाद देखिए इस तरीके से जो भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर देंगे और फिर इस तरीके से हमें कॉर्नर पर कट लगाना है। सिलाई ना कटे उसका ख्याल रखना है और फिर इस तरीके से हम इसे सीधा करेंगे और अच्छे से इसके कॉर्नर निकाल लेने हैं। तो ये देखिए अच्छे से मैंने निकाल लिए हैं। अब अस्तर को वापस से हम इसके साथ सही से सेट कर लेंगे। आप चाहें तो नीचे यहाँ पूरे में सिलाई भी कर सकते हैं। अब जो ऊपर वाला हिस्सा था उसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। जहाँ तक हमने मार्किंग करी थी वहाँ तक फोल्ड करना है और फिर यहाँ से हम इस तरीके से सीधी सिलाई कर लेंगे। तो ये सिलाई हो चुकी है। अब जो दूसरा पीस था उसे भी हम सेम तरीके से रेडी कर लेंगे और फिर इसके ऊपर देखिए दोनों राइट साइड को अंदर की तरफ रखते हुए हम यहाँ पूरे राउंड में सिलाई कर लेंगे। तो ये इस तरीके से मैंने एक बार सिलाई कर ली है। इसके बाद अगर कुछ भी एक्स्ट्रा है तो उसे मैं इस तरीके से कट करके निकाल दूंगी और एक बार फिर से यहाँ पर सिलाई कर लूँगी ताकि कोई भी थ्रेड बाहर ना आए। अब इसे हम सीधा कर लेंगे और हमें लेनी है दो डोरी, इससे थोड़ी सी ज़्यादा लेंगे हम। तो इस तरीके से डोरी को हम एक साइड से अंदर ऐड करेंगे और फिर इसी साइड से हम फिर से ऐड करेंगे और दूसरी साइड पर वापस से निकाल लेंगे। जहाँ से ऐड करी थी वहाँ से उसे उसी साइड से हम निकाल लेंगे। इसके बाद देखिए डोरी के एंड पर हम यहाँ पर टैसल बनाएंगे। तो उसके लिए जो शोल्डर वाला हिस्सा बचा हुआ था, वर्क वाला ही था, तो उसी कपड़े का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। इस तरीके से डोरी के ऊपर कपड़े को उल्टा रखकर सिलाई कर लेंगे। उसके बाद इसे सीधा करके इस तरीके से शेप दे देना है।
तो ये हो चुका है रेडी। इसी तरीके से देखिए दूसरी साइड से मैंने डोरी निकाल ली है और यहाँ पर भी टेसल रेडी कर दिया। सो गाइज़ आप इस तरीके से इस तरीके के हैवी ब्लाउज से बहुत ही प्यारी और ट्रेंडी पोटली बैग बना सकते हैं। आजकल पोटली बैग का बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड है और वो काफ़ी ज़्यादा महँगी होती है। अब देखते हैं इसके स्लीव्स का इस्तेमाल। तो इसके लिए देखिए मैं स्लीव्स को इसके अंदर से कट कर रही हूँ। ब्लाउज से पहले हम अलग कर देंगे। दोनों स्लीव को मैंने कट करके अलग कर दिया है। अब इसके साइड से मैं इसे ओपन कर लूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से ये पूरी ही बहुत ही सुंदर डिज़ाइन के इसके स्लीव्स हैं। तो अगर आपके पास भी है इस तरीके का ब्लाउज़ तो आप बहुत ही अच्छे से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से हम जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करके इसे सीधा कर लेंगे। तो ये जो स्लीव्स का शेप था, जो वर्क वाला पूरा शेप था, उसी शेप में पहले मैंने इसे कट कर लिया है। अब क्या करना है देखिए मैं मैं इससे बना रही हूँ एक बेबी फ्रॉक। तो मैंने ले लिया है मेज़रमेंट के लिए एक फ़्रॉक। आप जिस भी साइज़ का बनाना चाहते हैं उस साइज़ का फ़्रॉक ले लीजिए। अब यहाँ ऊपर से देखिए 2.5 इंच की हम जगह छोड़कर इस तरीके से फ़्रॉक को सेट करेंगे और यहाँ नीचे की साइड जो सिलाई वाला हिस्सा है वहीं तक मैं मार्क कर लूँगी। तो इस तरीके से मैंने मार्क कर लिया है और यहाँ से हम इसे कट करके निकाल देंगे। तो ये नीचे से मैंने निकाल दिया। उसके बाद देखिए मैंने फ्रॉक को वापस से सेट कर लिया है यहाँ पर और दोनों साइड से भी मैं वन वन इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखते हुए दोनों साइड मार्किंग करूँगी और फिर इसे कट कर लूँगी, क्योंकि ये हमारा सिलाई में भी जाएगा और ज़्यादा होगा तो कोई बात नहीं, बाद में आप इसे कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने कट कर लिया। अब जो भी कपड़ा कम हो रहा था वहाँ पर जो साइड से निकला उसी कपड़े को मैं अटैच कर लूँगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे अटैच कर लिया है। अब इसके ऊपर हमें प्रेस्टीज कर लेनी है तो वो भी हो गया। उसके बाद देखिए जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम निकाल देंगे और इस तरीके से शेप दे देंगे। तो ये देखिए बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है कि हमने यहाँ पर जॉइंट लगाया है। दोनों पीस इसी तरीके से रेडी कर लेना है। तो जो रेडी किया हुआ पीस है उसी की हेल्प से मैं दूसरे पीस का मेज़रमेंट लेकर इसे भी रेडी कर लूँगी। अब जो ब्लाउज़ का आगे वाला हिस्सा था वहाँ से हम चौक वाला जो हिस्सा है वहाँ से इस तरीके की एक स्ट्रिप निकालेंगे। तो इस स्ट्रिप की लेंथ हमें लेनी है सेवन इंच, तो मैंने ये कट कर ली है। अब इस तरीके से मैं फोल्ड करके ऊपर सिलाई कर लूँगी। समथिंग वन इंच चौड़ाई की मैंने एक स्ट्रिप रेडी करी है। अब दूसरी स्ट्रिप भी रेडी करना है तो उसके लिए दूसरी साइड का इस्तेमाल कर लेंगे जॉक का। पर यहाँ पर देखिए इसके बटन और जो गाज वाला हिस्सा है उसका भी हम यूज़ करने वाले हैं, तो उसे हमें शेपली कट कर लेना है। तो वो मैंने निकाल लिया। अब एक पीस लेना है कोई भी हमें जो रेडी था वो, और उसे बीच से कट कर देंगे। उसके बाद देखिए इस तरीके से मैं बटन वाले हिस्से को यहाँ पर अटैच करूँगी। तो इस तरीके से मैंने अटैच कर लिया है और यहाँ पर हम प्रेस्टीज भी कर लेंगे। और फिर जो इसका गाज वाला हिस्सा था उसे भी इसके सामने रखकर इसका सेंटर सेट करके इस तरीके से मैं कट कर लूँगी। और जो दूसरा पीस कट किया था उसके साथ हम इस तरीके से इसे अटैच कर लेंगे और यहाँ पर हम इस तरीके से प्रेस्टीज भी कर लेंगे। यहाँ पर देखिए जो फिनिशिंग वाली साइड है वो हम नीचे की तरफ सेट करेंगे और फिर यहाँ एक्स्ट्रा कट कर दिया है। अब दूसरा पीस लेंगे हम, उसे देखिए इस तरीके से मैं बीच से फोल्ड कर लूँगी।
और सेंटर से टू इंच पर इस तरीके से मार्क करेंगे और सेकंड साइड पर भी मार्क करना है। तो ये मैंने दोनों साइड पर मार्क कर लिया। अब यहाँ पर हमने जो वन इंच चौड़ाई की और सेवन इंच लंबाई की स्ट्रिप रेडी करी थी उसे अटैच करना है। तो यहाँ पर जो मार्क किया था उसी की हेल्प से मैंने दूसरे पीस पर भी मार्क कर लिया है दोनों को सेट करते हुए। और इस तरीके से देखिए सिलाई करके अच्छे से हम यहाँ पर दोनों स्ट्रिप को अटैच कर लेंगे। तो इसके बाद मैंने साड़ी का यूज़ किया है यहाँ पर और साड़ी से कपड़ा कट कर लिया है। मुझे यहाँ पर शिफॉन फैब्रिक की ज़रूरत थी, तो आप यहाँ पर दुपट्टे का या साड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। 44 इंच की लंबाई मैंने ली है और 14 इंच की मैंने इसकी चौड़ाई ली है। अब हमें अस्तर के लिए कपड़ा चाहिए तो उसके लिए भी मैंने दो पीस लिए हैं और मेन फैब्रिक के भी दो पीस लिए थे। 20 बाई ट्वेल्व इंच का मैंने अस्तर लिया है। अब देखिए जो रेडी पीस था उसके नीचे हम इस तरीके से प्लेट लेते हुए हम अस्तर को रेडी करेंगे। तो जो इसकी चौड़ाई है उसी के जितने इसकी चौड़ाई हमें प्लेट लेकर रेडी करनी है। उसके बाद इसके नीचे वाले हिस्से पर हम डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से अस्तर का एक पीस हमारा रेडी है। अब हमें लेना है मेन फैब्रिक। तो मेन फैब्रिक को देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर ऊपर प्लेट लेकर सेट करेंगे। तो जो रेडी पीस है अस्तर का उसी के ऊपर हमें इसे पूरे को सेट कर लेना है प्लेट लेकर, और इसे भी हम नीचे से डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। तो देखिए प्लेट लेना बहुत ईजी है, आपको बस इसके ऊपर इस तरीके से अच्छे से ज़्यादा प्लेट लेनी है क्योंकि बहुत ज़्यादा कपड़ा है, पर ये तो आप इजीली कहीं पर सेट कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से जब आप प्लेट लेना स्टार्ट करें तो आप सिलाई बड़ी रख दीजिए, अगर आपको लगता है सेट नहीं हुआ तो आप ओपन भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने प्लेट भी ले लिया और नीचे भी फोल्ड कर लिया है। अब जो मेन हिस्सा है उसके साथ हम इसे अटैच करेंगे। तो मेन कपड़े को सीधा रखेंगे, उसके ऊपर इसे उल्टा रखकर यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। सेम इसी तरीके से दूसरे पीस को भी रेडी कर लिया है मैंने और दूसरी साइड पर अटैच कर देंगे। तो ये देखिए दोनों साइड पर हमने अटैच कर दिया है। अब इसे इस तरीके से हम दोनों कपड़ों की राइट साइड अंदर की तरफ रखते हुए यहाँ पर दोनों साइड से भी सिलाई करके पैक करेंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, पहले आप मेन कपड़े के ऊपर सिलाई करेंगे। अस्तर और मेन कपड़े को एक साथ नहीं सिलना है हमें। तो इस तरीके से देखिए आपको यहाँ पर सेट करना है, फिर सिलाई कर लेनी है। तो ये इस तरीके से हमारा मेन फैब्रिक पर हो गई सिलाई। उसके बाद अस्तर वाला कपड़ा जो है उसे हम इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से भी सीधी सिलाई कर लेंगे। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा लग रहा था तो उसे मैंने कट कर दिया है। तो ये देखिए दोनों पीस में हमने अलग अलग स्टिचिंग कर ली है। तो ये हो चुका है हमारा बेबी फ्रॉक रेडी, वो भी ब्लाउज से। सो, दोस्तों अगर आपके पास भी इस तरीके का कोई भी हैवी ब्लाउज़ बेकार पड़ा हुआ है तो आप इस तरीके से बेबी फ्रॉक बना सकते हैं। अभी आ रही है नवरात्रि और उसके बाद दीपावली, तो अपने बेकार चीज़ों का इस्तेमाल करके महंगी वाली चीज़ें रेडी कर सकते हैं। सो गाइज़ कैसा लगा आपको ये वाला आइडिया, कमेंट करना। आपको कौन सा आइडिया ज़्यादा पसंद आया ये भी बताना। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत।